यह है चंद्रकला मिठाई। होली हो, चंद्रकला मिठाई न बने, गुजिया न बने, ऐसे हो ही नहीं सकता। हर घर में चंद्रकला मिठाई गुजिया बनती है। आप भी बना सकते हैं, एक हफ्ता पहले ही बना कर रख देंगे, ये ख़राब नहीं होगी और बहुत अच्छी लगती है ये देखने में भी, खाने में भी।
नमस्कार, वैष्णवी हेल्दी फूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
चंद्रकला मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले इसका आटा तैयार करना पड़ता है। तो इसके लिए हम डेढ़ कप मैदा ले लेंगे। मैदे को मैं छान ली हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा गर्म करके घी डाल दे रही हूँ। आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, गरम नहीं है, सिर्फ मेल्ट कर ली हूँ और अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। लगभग 40 से 50 ग्राम है। बढ़िया से ऐसे इसे मसल मसल कर मिलाएं, हर जगह घी पहुंच जाना चाहिए। ऐसे मुट्ठी बांध के देखें, इसे जुड़ना चाहिए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सख्त आटा लगाकर तैयार करेंगे। चाहे गुजिया बनाएं या चंद्रकला बनाएं, दोनों के लिए आटा थोड़ा सा टाइट लगाना है, तब बढ़िया बनता है। और आटा लगाकर 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे कवर करके, सूखे ना। और हम एक कढ़ाई में तीन चम्मच घी डाल लेंगे। घी हल्का सा गर्म हो जाए तो हम सूजी डाल लेंगे। सूजी को भी मैं छान ली हूँ और दो चम्मच बेसन डाल ले रही हूँ। सूजी और बेसन दोनों से बनाएं, इसके अंदर भरने के लिए स्टफिंग, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे भूनूंगी धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए सात आठ मिनट तक भूनेंगे। और एक चम्मच घी और डाल ले रही हूँ, थोड़ा मुझे कम लग रहा है। घी के साथ बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बेसन और सूजी दोनों मिलाकर डालें, एक बार बना के देखें, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। धीमी धीमी खुशबू आने लगी है। अब इसमें उसी कटोरी से एक कटोरी ग्रेट किया हुआ सूखा नारियल डाल ले रही हूँ मैं। और इसके साथ थोड़ा सा भुन जाता है तो अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें काजू, बादाम और किशमिश भी है, थोड़ा डाल ले रही हूँ। आप इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ा सा घी है इसमें तो भुन जाता है साथ में, बढ़िया टेस्ट आता है। उसके बाद हम उतार लेंगे, एक बर्तन में रख लेंगे। थोड़ा सा ठंडा हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही हल्का गुनगुना है, हल्का गर्म। और इसमें उसी कटोरी से एक कटोरी मावा डाल देंगे और एक कटोरी पिसी हुई चीनी डाल दे रही हूँ। आप चाहें तो बूरा भी डाल सकते हैं। नॉर्मल चीनी है, मैं घर पे पीस ली हूँ। हल्का गर्म है और साथ में आसानी से मिल जाएगा। चार पांच इलायची ले ली हूँ छोटी वाली, उसे भी कूट ली हूँ, आधा चम्मच डाल दी हूँ। अच्छा टेस्ट आता है। ये बढ़िया से ऐसे लड्डू की तरह बन जाता है ना, तो भरने में आसानी रहती है, भरभरा नहीं रहता है, तो ये आसानी से भर लेंगे चंद्रकला के अंदर, निकलता नहीं है। आटा भी बीस मिनट हो गया, तैयार हो गया। अब इसकी लोई बना लेंगे हम। आटा को कवर करके रखेंगे तो सूखेगा नहीं।
तो इसे हम पहले बेल लेंगे। आप चाहे तो छोटी छोटी पूरी की तरह भी बेल सकते हैं, चाहे तो बड़ा सा बेल कर कटोरी या ग्लास से काट सकते हैं। ऐसा करने से ना सारी चंद्रकला एक ही साइज़ की बनेंगी, छोटी बड़ी नहीं होंगी। कैसे भी आप बना सकते हैं। इसे मैं बेल ली हूँ। चंद्रकला जो बनाते हैं ना तो बहुत महीन नहीं बेलते हैं, थोड़ा सा थिकनेस रहती है, हल्का सा। एकदम पतला बेलेंगे तो ये खुल जाएगी। और मैं एक कटोरी ले ली हूँ छोटे साइज़ के, काट ले रही हूँ। पूरी की तरह आप बेल भी सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसे कर सकते हैं, या कटोरी ग्लास से काट भी सकते हैं। बचा हुआ आटा दोबारा से बेल लेंगे। इसे ढक के रख देंगे ताकि ये सूखे ना। और इसको हम अब भर लेंगे, इसमें पानी लगा लेंगे थोड़ा सा। एक पूरी में पानी लगाएंगे, किनारे किनारे पे लगाएंगे, दोनों में नहीं लगाएंगे। अगर दोनों में लगा देंगे तो सील करने में दिक्कत होगी। अब इसे लड्डू की तरह थोड़ा सा बना लेंगे और इसके अंदर रख देंगे। ये जुड़ता है जब ना तो बाहर नहीं निकलता है, ज़्यादा भरभरा रहता है बाहर निकल जाता है। ऊपर से दूसरी पूरी रख के बढ़िया से इसे ऐसे दबा देंगे। पहले अच्छे तरीके से दबाएं ताकि ये खुले ना। उसके बाद किनारे से ऐसे पकड़ेंगे, थोड़ा सा दबाकर ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर दबाएंगे, फिर फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से ऐसे दबाएंगे, फोल्ड करेंगे, दबाएंगे, फोल्ड करेंगे। किनारे पे हल्का सा दबा देंगे और ऐसे फोल्ड कर देंगे। बहुत आसानी से बन जाती है, बहुत बढ़िया डिज़ाइन बनती है। आप बनाएंगे तो बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। दो तीन बना लेंगे, उसके बाद बढ़िया सेट हो जाएगा हाथ तो बना लेंगे। दूसरी भी सेम तरीके से बनाएंगे। एक पूरी में थोड़ा किनारे पानी लगाएंगे और इसे रख देंगे, थोड़ा सा लड्डू की तरह दबा लें, थोड़ा सेट हो जाए ताकि बाहर ना निकले। और किनारे से ऐसे पहले दबा लेंगे, उसके बाद साइड से पकड़ेंगे, थोड़ा सा दबाकर ऐसे मोड़ते जाएंगे। हल्का सा दबाना है, ज़्यादा नहीं। दबाएंगे और ऐसे फोल्ड कर देंगे। सेम तरीके से पहले हम भर के तैयार कर लेंगे। एक कपड़ा निचोड़ कर गीला कपड़े से ढक देंगे ताकि ये सूखे ना। बढ़िया डिज़ाइन बन गई है। तो सारा मैं भर के तैयार कर ली और एक कपड़े से ढक दी थी, सूखे ना। मीडियम गरम तेल पर हम इसे सेकेंगे क्योंकि इसका कवर थोड़ा सा मोटा है, तो धीमी आंच पे सेकेंगे, बढ़िया से पक जाएगा। लो फ्लेम पर नहीं सेकना है, मीडियम फ्लेम पर सेकना है। और जब थोड़ा सा सिक जाए, फूल भी जाती है ये चंद्रकला, तो हम पलट लेंगे। लाइट ब्राउन कलर आते तक सेकेंगे। आप देख पा रहे होंगे बढ़िया से फूल गई है।
सारा पलट ले रही हूँ और इसे होली में एक हफ़्ता पहले बनाकर रख देंगे, ख़राब नहीं होती है, चाहे गुजिया बना लें और चंद्रकला मिठाई बना लें, नमकीन भी बना सकते हैं जो हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं। कई तरह के नमकीन बनाई हूँ बिना मशीन के, मशीन के झंझट ही नहीं है, क्योंकि हर घर में मशीन नहीं रहती है तो लोग सोचते हैं कैसे बनाएं। इसे मैं निकाल ली हूँ, कलर अच्छा आ गया है। सेम तरीके से एक बार और तल के आपको दिखा दे रही हूँ। मीडियम गरम तेल है, एक बार जितना कढ़ाई में आ जाए उतना डाल दें। हमारे चैनल पे हर तरह के नमकीन आपको मिल जाएगी, बिना मशीन के आसानी से बना सकते हैं। इसे भी पलट देंगे, अब फूल गई है। इसे मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे, आसानी से सिक जाती है, कच्चा नहीं रह जाती है। इसके बाद हम इसके लिए चाशनी बना लेंगे। चंद्रकला को चाशनी में डालते हैं, हल्का सा ऊपर से मीठा सा कवर हो जाती है, अच्छा लगती है खाने में। निकाल ले रही हूँ, सिक गई है, अच्छा कलर आ गया है, बिल्कुल खस्ता बनती है, हलवाई जैसे आप घर पे बना सकते हैं। अब चाशनी के लिए हम आधा कप पानी और आधा कप चीनी डाल देंगे। चीनी और पानी बराबर ली हूँ, इतना पूरा चाशनी नहीं लगेगी, लेकिन इसे डुबाने के लिए थोड़ा ज़्यादा बनाना पड़ता है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए इसको चेक करेंगे, हल्का सा हाथ में चिकना सा लगता है जैसे तेल हो। इसके लिए तार वाली चाशनी बनाएंगे तो ऊपर चीनी जम जाएगी, इसलिए बहुत गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है और गरम-गरम ही इसमें हम डाल देंगे। चाशनी गरम है और चंद्रकला थोड़ा ठंडी हो गई है क्योंकि थोड़ा पहले तल ली थी। एक साइड में करके ऊपर से चाशनी डाल देंगे। इस चाशनी में पाँच मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे, ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे, सिर्फ पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद निकाल लेंगे। एक चाशनी की कोटिंग बन गई है इसके ऊपर, बस इतना ही होता है, अंदर चाशनी नहीं जाती है। अंदर तो खुद ही मीठा है, इसमें भरी हूँ जो मैं एक बर्तन में लगा ले रही हूँ। इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा पिस्ता लगा दूँगी अच्छे लुक के लिए। आप घर पे बना रहे हैं, नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा, या मेहमानों के सामने रख रहे हैं तो रख सकते हैं, देखने में बहुत अच्छा लगता है। ये चंद्रकला मिठाई खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, अपने फैमिली और मित्रों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।